सूचना मिला है कि आपको विद्यालय से निकाल दिया गया है, क्या कारण है आपको विद्यालय से निकालने का?
विद्यालय कहीं कुढंग मारते हैं, यहाँ मारते हैं या तो सिर में मारते हैं, पीठ उठ पे नहीं। तीन चार बच्चों का एप्लीकेशन लिख करके उनके साइन करवाए हैं, इसीलिए कि अगर ये कभी निकलेंगे हम नहीं मार।
बार बार उनका भी नाम खुलासा हो रहा है, आयुष वाले मामले में भी रमाकांत यादव का ही नाम आ रहा है, तो क्या ऐसा ही व्यवहार है क्या रमाकांत यादव का?
जी।
रहे हैं, ज़िंदगी का सवाल है। अब कहीं से भी दो रोटी खाएंगे, दो पैसा बचाएंगे तो बच्चा आगे ही जाएगा। कम से कम हम लोग पीछे हैं, बच्चे तो आगे जाएंगे। इसी ने मुझको जल, अपने मतलब आके मुझे सब बच्चों के सामने और सभी टीचरों के सामने मुझे मेरे पति को जलील किए। और जब सोना एक लड़की थी उससे पूछे तुम्हारा नाम क्या है, वो बोली मेरा नाम गौरी है। उससे बोल रहे हैं गौरा गौरा, अरे गौरा कहाँ है, वहाँ गौरा के इसलिए आएंगे क्या।
आप विद्यालय में इतने दिनों से पढ़ रहे हैं और क्या कहते हैं लोग रमाकांत यादव के बारे में, और भी विद्यालय के बच्चे होंगे, क्या कहना है उनका?
रमा के ऊपर छोड़ें तो विद्यालय में ऐसा बोलते हैं किसी औकात नहीं है हमको टच करने की, ये कोई बात है सर?
नमस्कार, इस समय हम लोग जौनपुर में हैं और कंचन गर्ल्स इंटर कॉलेज का आपने पिछली घंटा घटना देखी होगी आयुष का, वैसे ही कोरिलेट करते हुए एक और घटना सामने आई है, ये भी उन्हीं के साथ पढ़ते हैं, उन्हीं के विद्यालय में। क्या नाम हुआ आपका?
हमारा नाम शुभम तिवारी।
हम्म, जैसा कि हम लोग को सूचना मिला है कि आपको विद्यालय से निकाल दिया गया है, क्या कारण है आपको विद्यालय से निकालने का?
विद्यालय से निकालने का ये कारण है कि विद्यालय में ये लोग जातिवाद करते हैं और हम केवल हमें अकेले नहीं, हाँ, यहाँ पे बगल गांव के दो चार बच्चे को ऐसे प्रताड़ित करते हैं और मारने की जगह पे नहीं मारते हैं, मारते हैं तो कहीं कुढंग मारते हैं, यहाँ मारते हैं या तो सिर में मारते हैं, पीठ उठ पे नहीं मारते हैं और कहने पे उल्टा चिल्लाते हैं।
अच्छा, निकालने का क्या कारण बताया गया उनकी तरफ से?
निकालने का कारण यही है कि मतलब उनकी फीस ज़्यादा बाकी थी। कारण तो यही हो सकता है क्योंकि सामने आने पर इस वो यही बोल रहे थे कि फीस हमारी ज़्यादा है और इस फीस के मामले को लेकर के वो ऐसा बात करते हैं ज़्यादा।
हम्म, प्राइवेट विद्यालय में आपने देखा होगा कि फीस बड़ा वजह होता है और बड़ा अमाउंट भी होता है जिसको सबको सब लोग वहाँ नहीं कर पाते। फिलहाल ये लोग पढ़ने जाते हैं तो फीस तो देंगे ही, और फिलहाल लेकिन जैसे कि बहुत दिनों से आपका फीस बाकी भी था।
हाँ, फीस तो बाकी है सर, लेकिन हम उनको बोले थे कि फ़ीस तो जमा हो जाएगी, जिसके जिसके बाद वो बोल रहे हैं कि फ़ीस जमा फ़ीस जमा करो और फीस के फीस को लेकर के ऐसा बोल रहे थे और बोल रहे थे तुम्हारा नाम काट के हम निकाल देंगे।
हम्म,
नाम काटने, हाँ, फीस की वजह से सामने जब बात आई, जब सामने खुली जब बात ये तो बोल रहे हैं फीस ज़्यादा बाकी है और वहाँ पे 112 भी थी विद्यालय में जब हमारे पेरेंट्स लोग गए थे तो विद्यालय में 112 खड़ी थी, वहाँ बोल रहे थे कि तुम्हारी फ़ीस ज़्यादा है, हम तुमको नहीं पढ़ा सकते हैं।
अच्छा, मतलब केवल फीस की वजह से ही। हाँ। हम्म, अच्छा।
तो जो यहाँ जो मीरगंज थाने से जो 112 आई थी वो बोली कि देख लीजिए आप लोग आपस का मामला है, समझ लीजिए। तो ये लोग सा, सारी बात ला करके फीस पे गिरा रहे थे। अगर इनको करना था तो हमारे पेरेंट्स से बात करते फीस के बारे में ना, तो ये ऐसा क्यों कर रहे हैं, मतलब बच्चे को मारेंगे और जहाँ मारना है वहाँ नहीं मारेंगे, दूसरी जगह मारेंगे।
हम्म,
और कह, हम लोग कहते हैं तो हम लोग को ऐसे धक्का मारते हुए बाहर निकालते हैं क्लास में, हम ही नहीं और विद्यालय में हमको मारे भी थे और बोल रहे हैं कि हम आपको नहीं मारे हैं, ऐसा बोलते हैं।
हम्म, अच्छा।
और हम और वो जब मारे हैं हम तीन चार बच्चों का एप्लीकेशन लिख करके उनके साइन करवाए हैं, इसीलिए कि अगर ये कभी निकलेंगे हम नहीं मारे हैं तो हम वो एप्लीकेशन दिखाएंगे।
हम्म, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट का निर्देश है कि आप जान रहे हैं कि विद्यालय के बच्चों को पनिश नहीं किया जा सकता, लेकिन फिलहाल देखिए इनके साथ ये घटना घटित हुई है। और वो कौन से टीचर हैं जो कि आपको मारे हैं?
रमाकांत यादव।
हम्म, जो ये बार बार उनका भी नाम खुलासा हो रहा है, आयुष वाले मामले में भी रमाकांत यादव का ही नाम आ रहा है।
जी
तो क्या ऐसा ही व्यवहार है क्या रमाकांत यादव का?
ऐसा ही व्यवहार है सर,
हाँ, और भी बच्चों को ऐसे ही मारते रहते हैं?
मारते हैं सर। और आप यहाँ ही नहीं सर, आप कई और दूसरे कई गांव में देख सकते हैं तो वो बच्चों को मारते हैं।
हम्म,
माधोपुर हुआ, मिलिया हुआ, यहाँ बच्चे को देखेंगे तो अभी फ़िलहाल में सर जल्दी में दो तीन बच्चे को ऐसे मारे हैं इस प्रकार से।
अच्छा, रमाकांत यादव।
हाँ।
और जैसा कि उनके आयुष के पिता ने भी आरोप लगाया था कि रमाकांत यादव के मारने से ही उनके बच्चे की डेथ हुई है। जैसा कि पिछले वीडियो में आपने देखा होगा, उनके परिवार के लोग आहत हैं और किसी के भी परिवार से कोई भी समझिए कि एक सदस्य उनके परिवार से चला जाएगा तो किस प्रकार उनके घर की स्थिति हो सकती है, आप समझ सकते हैं। फिलहाल इनकी माता जी भी हमारे साथ हैं, इनसे भी हम लोग थोड़ा जानना चाहेंगे। जैसा कि ये कह रहे हैं कि फीस बाकी था तो गार्जियन को फ़ोन नहीं किया गया था, तो क्या आपको फ़ोन किया गया था या नहीं?
हमको फी, फीस के लिए फ़ोन नहीं किए थे सर, वो हमारे पास फ़ोन किए कि तुम्हारा बच्चा लेट आया है, तो हम गए वहाँ पे, बोले थे कि बच्चा मेरा लेट आया है, वो गया था कोचिंग गया था और बायोलॉजी का टीचर इनके स्कूल में नहीं था क्योंकि वो छोड़ दिया आर के की वजह से।
हम्म, अच्छा, हाँ हाँ हाँ। जब ऐसा प्राइवेट विद्यालय है, फीस आप लोग इतनी मोटी रकम दे रही हैं, तो ऐसा टीचर क्यों नहीं, ये क्या बात हो गई?
अब वो तो उनके प्रबंधक जानते हैं।
हाँ, आप लोग को जैसे कंप्लेन दर्ज कराना चाहिए इसके बारे में ना।
अरे प्रबंधक से बोले तो प्रबंधक बोलते हैं बहुत अच्छा टीचर है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, उसमें डाल दिए, बच्चे पढ़ रहे हैं, ज़िंदगी का सवाल है।
हाँ हाँ जी,
अब कहीं से भी दो रोटी खाएंगे, दो पैसा बचाएंगे तो बच्चा आगे ही जाएगा, कम से कम हम लोग पीछे हैं, बच्चे तो आगे जाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
इसीलिए इतनी मोटी रकम दे के बच्चे को उसमें हम लोग भी पढ़ा रहे हैं, क्या करें उसमें।
हम्म हम्म
लेकिन वो लोग नहीं समझते हैं, बच्चे को मार रहे हैं, पीट रहे हैं, और जो बच्चियाँ हैं नहीं पढ़ने लिखने आता उनके ऊपर ध्यान नहीं देते, यही बात।
हाँ। उनका कुछ और मामला रमाकांत यादव का, उनके आयुष के पिताजी बता रहे थे, आप भी कुछ ऐसी घटनाएं हैं जो आपके बच्चे के साथ घटित हो, कुछ बताएंगे उनके बारे में?
और आयुष के बारे में मुझे पता नहीं था, लेकिन मैं ये जानती हूँ मेरे बच्चे को उस दिन बाहर निकाला गया था, उसके दस दिन पहले उसको मारा गया था। हम लोग गए थे, ऊपर क्या चल रहा था कुछ पता नहीं, ये लोग मुझे छत पे नहीं जाने दिए।
मतलब आपको बता दें कि जिस दिन आयुष की घटना है नौ तारीख का, उसी दिन ये लोग भी पहुंचे थे विद्यालय। हाँ। इनको बाहर निकाला गया था कॉलेज से, फिर उसके बाद इनको भी बुलाया गया था और उसके बाद डायल एक सौ बारह भी वहां पहुंची हुई थी। वो किसके आपके बुलाने पर आई थी आप विद्यालय के?
नहीं नहीं, वो राजू सर बुलाए थे, राजू और हाँ प्रबंध प्रबंधक बुलाए, मतलब प्रबंधक के साथ आए थे।
हाँ, प्रबंधक जो हैं। हाँ हाँ,
अब वो मतलब मुझे छिपते रूप में वो लोग बुलाए थे, अब पता नहीं राजू बुलाए थे कि रमाकांत बुलाए थे, लेकिन राजू के साथ सौ नंबर आई थी।
अच्छा, हाँ,
हाँ, कार्यालय में राजू के साथ सौ नंबर आई थी।
हम्म,
वो मुझसे पूछी कि मतलब मुझे कौन बुलाया, हम बोले सर मुझे नहीं मालूम, हम लोग नहीं बुलाए हैं। वो लोग उसका जवाब नहीं दिए। ये लोग मेरे सामने मुझको जल, अपने मतलब आके मुझे सब बच्चों के सामने और सभी टीचरों के सामने मुझे मेरे पति को जलील किए। और जब सौ नंबर आई तो वो लोग चुप होके बैठ गए और बोलने लगे सौ नंबर से कि ये लोग दोनों बिना बुलाए रोज आते हैं, बच्चे को डिस्टर्ब करते हैं।
अच्छा।
हाँ,
तो और आरके के बारे में और भी घटनाएं सुनने को आ रही हैं, लड़कियों से भी रिलेटेड, कुछ जानकारी है आपको?
लड़की के बारे में क्या है, लड़कियों को थोड़ा मज़ा लेते हैं, खींचते हैं, वो कुछ बोलती हैं तो ये नहीं है, अगर वो बच्ची हैं तो उनको अच्छे से इज्जत देना चाहिए, प्रेम से बुलाना चाहिए।
हम्म
किसी का नाम कुछ है तो बुलाते कुछ है।
हम्म, जैसे?
अब किसी का नाम जैसे उन एक लड़की थी, उससे पूछे तुम्हारा नाम क्या है, वो बोली मेरा नाम गौरी है। उससे बोल रहे हैं गौरा गौरा, अरे गौरा कहाँ है, वहाँ गौरा के इसलिए आएंगी, क्या वहाँ पे शादी करना है, अरे गौरी उसका नाम है तो उसको बोलना चाहिए आप टीचर होना, टीचर की तरह बात करना चाहिए।
हम्म
यही बेहूदीपन करते हैं वो लोग।
हम्म हम्म।
मतलब समझिए एक टीचर को लोग भगवान मानते हैं, अपना गुरु मानते हैं, लेकिन रमाकांत यादव जैसे टीचर रहेंगे तो ऐसी घटनाएं आगे भी घटित होती रहेंगी। फिलहाल रमाकांत यादव के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिलहाल इनके जो है कि फीस अब क्या दोबारा पढ़ने जाएंगे या फिर उन उस विद्यालय से इनको निकाल दिया गया है?
अभी सर हम लोग गए थे कल थाने पे, तो वहाँ से येसो साहब यही बोले थे कि इनका पास बना दीजिए, ये जाएंगे यहाँ से ग्यारह बजे, क्योंकि बायोलॉजी का टीचर नहीं है और हम बायोलॉजी, हमारा बच्चा बायोलॉजी लिया है और बायोलॉजी का कोचिंग से वहाँ से दस बजे छूटेगा तो ग्यारह बजे क्लास लेगा।
हाँ। अच्छा। हाँ। हम्म।
ये लोग पास बना के नहीं दे रहे थे।
हम्म।
कल ये लोग तैयार हुए हैं कि हम पास बना के देंगे, और तो बच्चा अब ये बड़ा ही है, अगर निकाल लेते हैं तो पढ़ेगा कैसे, ज़िंदगी का सवाल है।
अच्छा। हाँ। हम्म।
तो इसीलिए इसमें डाले रहेंगे और फिर जैसा वहाँ का सिचुएशन रहेगा वैसा मेरी दो लड़कियाँ रहेंगी, नहीं तो हम निकालेंगे वहाँ से।
जैसे कि आप मीडिया के सामने आ चुके हैं, रमाकांत यादव भी इस वीडियो को देख रहे होंगे और वहाँ के प्रबंधक भी इस वीडियो को देख रहे होंगे, तो कहीं आपको कोई खतरा तो ना हो?
खतरा हो या हो, जो सत्य है वो सत्य है। मैं सत्य रमाकांत के सामने, मैं शंकर जी के सर पे हाथ धर के आई हूँ, फोटो पे मैं बोल के आई कि अगर मैं रो के जा रही हूँ तो तुम्हारा सर्वनाश होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस दिन मैं बोल के आई थी। हाँ, और रमाकांत, लेकिन अगर रमाकांत रहेंगे तो वहाँ पे मेरे बच्चे नहीं पढ़ेंगे।
अच्छा, तो क्या रिप्लाई है उधर से? हम्म।
बच्चा तो कैसे ही चार महीना निकाल लेगा, लेकिन हम बच्चियों को नहीं छोड़ेंगे वहाँ पे, वहाँ से निकाला
मतलब प्रबंधक से आपकी यही मांग है कि रमाकांत को विद्यालय से निकाला जाए।
निकाला जाए उनके।
हाँ, क्या बीच में भी निकाले गए थे क्या रमाकांत यादव विद्यालय से?
ये मुझे पता नहीं है सर, ये मुझे नहीं पता, बच्चे जानते होंगे, लेकिन उनको वो नहीं निकाले गए हैं, उसमें से सारे टीचर निकाले गए हैं रमाकांत की वजह से।
हाँ। हाँ।
लेकिन रमाकांत नहीं निकलते और सब सारी काली जड़ वही है, रमाकांत हैं जी।
अच्छा। हाँ। अच्छा, तो मतलब क्या ज़्यादा घनिष्ठता है क्या प्रबंधक से कि जो बाहर नहीं निकल पा रहे हैं?
हाँ, घनिष्ठता है कि वो फीस उसके लिए टॉर्चर करते हैं और निकालते हैं उनसे क्या। अब प्रबंधक से क्या घनिष्ठता है मुझे नहीं मालूम, क्योंकि हम तो अभी आठ साल में दो ही बार गए, तीन बार, अच्छा इस साल गए हैं, मुझे नहीं पता, लेकिन
हम्म। अच्छा। हाँ, मतलब आपके घर के विद्या घर के बच्चे आठ साल से वहाँ पढ़ रहे हैं।
जी जी वहाँ पे आठ साल से तीनों बच्चे हमारे पढ़ रहे हैं।
हाँ।
इस साल इसका लास्ट है, अभी दो बच्चियाँ और नौ में पढ़ती हैं।
जी जी।
हाँ,
तो अभी नौ में पढ़ते हैं, दस भी तो उनको वहीं पढ़ना पड़ेगा।
पढ़ना तो पड़ेगा, लेकिन जब अच्छे से पढ़ाएंगे, जब आर के रहेंगे तो नहीं पढ़ाएंगे हम हम अपना घाटा लगेंगे, लेकिन हम निकाल लेंगे सर, वहाँ पे नहीं पढ़ाएंगे, कैसे रखेंगे वहाँ पे?
हाँ। हाँ, लेकिन फिर से जहाँ पर
जब वहाँ पे गुरु का कोई ये शिक्षा नहीं मिलेगी, अरे माँ से भी बेकार गुरु का शिक्षा है।
हम्म। हम्म।
वो मंदिर होता है, विद्यालय एक मंदिर होता है, वो मंदिर नहीं वो मस्जिद हो गया है, वो मदरसा हो गया है, तो क्या फ़ायदा?
जी जी जी।
अगर हमारे पास बुद्धि नहीं है, हमारे पास अकल नहीं है, तो हम गुरु के पास भेजे हैं, और गुरु के पास मुझसे भी ज़्यादा अकल नहीं है, तो क्या फ़ायदा है वहाँ पर पढ़ाने के लिए?
हम्म। हम्म। चलिए, आप विद्यालय में इतने दिनों से पढ़ रहे हैं और क्या कहते हैं लोग रमाकांत यादव के बारे में, और भी विद्यालय के बच्चे होंगे, क्या कहना है उनका?
बच्चे को आगे बढ़ाएंगे।
रमाकांत यादव के बारे में तो सर बच्चे भी कहते हैं और जो उनके घर के पेरेंट्स होते हैं वो भी कहते हैं कि सर सामने चाहे मीडिया पे कहें या चाहे जहाँ कहें कहें या ना कहें, लेकिन सर ऐसी बात है सर कि और सब जगह पे तो वो ऐसा बोलते ही हैं, मतलब उनके बारे में हर समय बुराई करते हैं और वो ऐसा वो ऐसा करने लायक हैं भी।
हम्म। हाँ। हाँ, मतलब कैरेक्टर नहीं सही है उनका।
हाँ, उनका करेक्टर बिल्कुल नहीं सही है सर।
हम्म।
और वो ऐसा बोलते हैं, वो ऐसा भी बोलते हैं। एक बार हम वो हमसे झगड़ा किए थे तो मैं जाकर ही नीचे कंप्लेन दर्ज कराया था जितेंद्र सर के पास, वहाँ के जो वो फीस उस सब लिखते हैं, तो वो कंप्लेन हमारा लिखे थे।
हाँ। हाँ।
मैं बोला था कि ये हमको यहाँ गर्दन के पीछे सिर में हमको मार दिए हैं और अगर कोई भी दिक्कत पैदा होगी तो उसकी संपूर्ण जिम्मेदारी रमाकांत यादव की होगी और मैं एक्सरे निकलवाऊंगा।
हम्म।
तो मैं एक्सरे नहीं निकलवाया था, मैं मैं बस उनको धमका डराने धमकाने के लिए मैं ऐसा बोला था।
हम्म।
मैं जब जब दूसरे दिन मैं जब विद्यालय गया तो बोल रहे हैं कि अरे कोई औकात नहीं, दम नहीं है, एक्सरे कराने एक्सरे कराने वाली बात करते हैं और एक्सरे अभी नहीं कराए हैं, तो ऐसे ऐसे बच्चे हैं, इस तरह की बात डेली हमसे मतलब कि ऐसे बोलते हैं।
हम्म। ताना मारते रहे।
हाँ, डेली ताना मारते हैं और बच्चे के सामने ऐसा सब बोलते हैं और बेइज्जती करने पर उतारू हो जाते हैं। और मान लीजिए सर अगर हम हाथ छोड़े, हाथ भी उनको ऊपर ऊपर छोड़ें तो विद्यालय में ऐसा बोलते हैं किसी औकात नहीं है हमको टच करने की। ये कोई बात है सर?
हाँ। चलिए, ऐसी बातें अध्यापक को शोभा नहीं देती हैं। और फिलहाल क्या मांग है आपकी जो है रमाकांत यादव को लेकर के?
हमारी मांग यही है सर कि बच्चे को अच्छे से पढ़ाएं, अच्छी शिक्षा दें बच्चे को।
हम्म। हम्म।
जो फीस है, अगर गरीब लोग हैं तो उनकी फीस सौ, पाँच सौ, हज़ार जैसे हैं उनका कम कर दीजिए।
जी जी।
अगर नहीं है तो बोल दीजिए हम अपना बच्चे इसमें मत पढ़ाओ, पढ़ाने के लायक नहीं हो, लेकिन बच्चे के ऊपर टॉर्चर मत करो और पेरेंट्स लोग को बुला कर वहाँ पे जलील ना करो। यही मांग है मेरी।
चलिए रमाकांत यादव जी, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इनकी बातों पर गौर करिएगा। फिलहाल अभी पीछे इनका घर भी आप देख पाएंगे, ये बड़ा निर्धन परिवार से आते हैं और आपका अगर फीस नहीं दे पा रहे हैं तो इनको टॉर्चर ना करिए, इनके अभिभावक को बुलाइए और उनको अगर ना, जैसे कि नाम काटना है तो नाम काट करके बाहर कर दीजिए, यही आपके पास रास्ता है। लेकिन फिलहाल टॉर्चर नहीं कर सकते, सुप्रीम कोर्ट का सख्त आदेश है। अगर आप दोबारा ऐसे करते पाए गए तो फिलहाल जो आवश्यक कार्रवाई के लिए तैयार रहिएगा। फिलहाल मैं प्रवीण जौनपुर से बहुत बहुत धन्यवाद।